सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope सभी बढ़िया होंगे। आज मैं आपको जो अपडेट बताऊंगा, अपडेट देखने से पहले यार अगर आपने अभी तक वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपने अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को नहीं डाला है तो भाई जल्दी से डाल दीजिए यार, पाँच सेकंड का काम है, आप जल्दी से डाल दीजिएगा, क्योंकि हमें वहाँ पे अगर आप क्वालिफिकेशन डाल दोगे तो हमें वहाँ पे पता चलता रहता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। तो नेक्स्ट वैकेंसी के अपडेट हम आपको उसी से रिलेवेंट अपडेट कराएंगे जो आप कमेंट करके अपनी योग्यता को बताओगे, तो हमें बहुत ज़्यादा वहाँ पे हेल्प मिल जाती है। तो यार पाँच सेकंड का काम है, कर दिया करो, ठीक है। आज मैं आपको जो अपडेट बताऊंगा, जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे यहाँ पे जे एस डब्ल्यू, ठीक है। जे एस डब्ल्यू बेसिकली एक Jindal Steel का ही ग्रुप आपको देखने को मिलता है, ग्रुप का ही आपको मतलब ये पार्ट है, ठीक है, एक तरह से। यहाँ पे जो है स्टील की जो उत्पादन है, ठीक है, यहाँ पे किया जाता है। और इसमें जो वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी जूनियर इंजीनियर के पद पर और यहाँ पे जो है शिफ्ट इंजीनियर के पद पर, ठीक है, वैकेंसी देखने को मिलेंगी। अब इसमें अगर मैं बात करूं क्वालिफिकेशन की, ठीक है, तो इसमें क्वालिफिकेशन जो है वो अगर आपने मान लीजिए आईटीआई कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है या फिर आपने बी बीटेक कर रखा है, ठीक है, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें आपको काफ़ी बढ़िया पोस्ट जो पोस्ट हैं वो देखने को मिल रही हैं, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे। और इसमें एक अच्छी बात और ये है कि आपको जब आप काम करेंगे यहाँ पे कंपनी के दौरान, अगर आप मान लीजिए कंपनी में जितने समय भी काम करते हैं और उसके बाद आप रिजाइन देते हैं या फिर आप रिटायर होते हैं, तो आपको बहुत सारा जो है यहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे बोनस मिलता है, ठीक है, एक तरह का बोनस आपको देखने को मिलेगा, बहुत ही बढ़िया बोनस देखने को मिलेगा। इसमें मैं आपको बता दूं कि जब आपका सिलेक्शन होगा तो आपको किस बेस पे होगा, ठीक है, वो जारी जान, सारी जो जानकारी है वो मैं आपको आगे वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो वीडियो को बस स्टेप बाय स्टेप ध्यानपूर्वक देखते रहना, सारे प्रोसेस बताऊंगा कैसे आपको अप्लाई करना होगा, फॉर्म आपको कैसे फिलअप करना होगा, ठीक है। और इसमें देखिए अगर आपने आईटीआई कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है, बीए कर रखा है या फिर आपने बीटेक वगैरह या बीए कर रखी है, ठीक है, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें fresher कैंडिडेट के लिए भी मौका है, तो fresher कैंडिडेट भी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को जाकर के ज्वाइन नहीं किया भाई, टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से करके रखिए ताकि आपको सबसे पहले अपडेट वहाँ पे मिलती रहे, पल पल की अपडेट आपको सबसे पहले प्रोवाइड कराई जाती हैं। चलिए बात करते हैं इसकी जो कुछ बेसिक डिटेल्स है उसके बारे में। सो गाइस देखो, मैं आपको यहाँ पे जो है सारी डिटेल बताऊंगा, देन कैसे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, इस प्रोसेस के बारे में बहुत ही आराम से और ध्यानपूर्वक समझना, मैं आपको सारी जानकारी यहाँ पे बताने वाला हूँ। अब जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे जे एस डब्ल्यू, जो कि मैंने आपको शुरुआती में बताया कि J S W steel plant जो है वो Jindal Steel का ये ग्रुप आपको देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पे जो है भारी मात्रा में जो स्टील का जो उद्योग है वो किया जा रहा है और भारी मात्रा में यहाँ पे जो हायरिंग चल रही है। ऐसे में यहाँ पे जो है बहुत ही अच्छे अच्छे पदों पर वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो सभी जो कैंडिडेट हैं वो ध्यानपूर्वक समझें और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट में अपनी योग्यता को डालना बिल्कुल भी मत भूलना। अब देखिए यहाँ पे जो आपको देखने को मिल रहा है Jindal Steel, ठीक है, Jindal Steel की तरफ से यहाँ पे जो वैकेंसीज निकाली गई हैं fresher कैंडिडेट के लिए भी इसमें वैकेंसी देखने को मिलेंगी। और यहाँ पे अगर आपके पास किसी भी टाइप का कोई एक्सपीरियंस है तो भी आप उसके लिए भी वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। तो सभी डिटेल्स जानेंगे। इससे पहले आपको शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से आपको जानकारी प्रोवाइड कराई गई है कि आपको यहाँ पे कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, कितनी पोस्ट हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, लास्ट डेट क्या है, कितनी एज होनी चाहिए, क्या पद निकले हैं, ठीक है। तो ये सभी जानकारी आपको शॉर्ट इन्फॉर्मेशन में प्रोवाइड कराई गई है। एक बार ही शॉर्ट इन्फॉर्मेशन को जरूर से चेकआउट कर लेना। अब बात करते हैं इसमें कुछ और इम्पोर्टेंट डिटेल्स के बारे में, जैसे कि name of organisation, total post, age limit, selection process, last date, ये सभी डिटेल्स आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। टोटल पोस्ट आप देखेंगे तो आपको 212 टोटल पोस्ट देखने को मिलेंगी। यहाँ पे आपको एज भी देखने, देखने को मिल जाएगी, जो कि 18 से लेकर के और 32 वर्ष के जो भी उम्मीदवार हैं, ठीक है, वो यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। बात करते हैं इसमें पोस्ट नेम की, तो भाई यहाँ पे दो पोस्ट निकली हैं, जिसमें shift supervise sorry shift engineer और जूनियर इंजीनियर, ठीक है, यहाँ पे दो पद निकल कर आ चुके हैं। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को जाकर के ज्वाइन नहीं किया अभी तक, तो यहाँ पे आप जो है क्लिक करके डायरेक्टली हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, बेझिझक आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे मान लीजिए यूट्यूब पर मैं अपडेट नहीं दे पाता हूँ तो टेलीग्राम पर मैं आपको सबसे पहले अपडेट करा देता हूँ, तो जाकर के ज्वाइन जरूर से करके रखिएगा। और बात करेंगे इसमें अप्लाई मोड की, तो देखो भाई यहाँ पे जो बात आती है कि अप्लाई कैसे करना होता है। देखो अप्लाई के प्रोसेस दो प्रकार से होते हैं, एक तो ऑफलाइन के माध्यम से, एक होता है ऑनलाइन के माध्यम से। तो इसमें जो आपको फॉर्म देखने को मिलेगा ये ऑनलाइन के माध्यम से देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे जो है एक ऑनलाइन गूगल फॉर्म भरना होगा, जिसकी सहायता से आप यहाँ पे कंपनी का पूरा ब्यौरा, कंपनी के पास पूरा ब्यौरा अपना भेज सकते हैं। और वहाँ पे आपको यहाँ पे क्रैक किया जाएगा, आपके इंटरव्यू के लिए आपको ट्रैक किया जाएगा, वो आपकी ईमेल आईडी के थ्रू। तो ईमेल आईडी समझ, अ, स, अ, स, सही ईमेल डालें, ठीक है, यानी कि, अ, जो कि आपको रेस्पॉन्स मिलता रहे उस ईमेल आईडी पर। और अगर आपने अभी तक हमारे व्हाट्सअप चैनल ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया, लिंक डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मिलेगा, जाकर के ज्वाइन, ज्वाइन जो है जरूर से कर लीजिएगा। अब बात करते हैं इसमें दोस्तों कुछ इसकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके बारे में। तो यहाँ पर जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको देखने को मिलेगी, अगर मान लीजिए आपने आईटीआई कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है, या फिर आपने ग्रेजुएशन बी बीटेक कर रखा है, तो आप इसके लिए जो अप्लाई कर सकते हैं। अब ये जो वैकेंसी निकली है इसमें क्या क्वालिफिकेशन है मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले यहाँ पे देख लीजिएगा कि यहाँ पे बात करेंगे कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, तो इसके लिए कौन-कौन आवेदन कर पाएगा। यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स देखने को मिलेगी, जो कि Jindal Steel Company की तरफ से जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे, वो चाहे मेल कैंडिडेट हो या फीमेल कैंडिडेट हो, ठीक है, सभी लोग इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे।
अब बात कर लेते हैं इसमें कुछ इसकी जो एज लिमिट है उसके बारे में। तो यहाँ पे एज लिमिट के बारे में भी आपको बताया गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे 18 से लेकर के और 32 वर्ष के एज जो है वो आपकी होनी चाहिए। तो आप इसके लिए डेफिनेटली आप आवेदन कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे। और इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटरव्यू के बेसिस पे सीबीटी एग्जाम होगा आपका, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा एंड उसके बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, ठीक है। तो इन स्टेप्स के थ्रू आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपको देखने को मिलेगा। डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड की अगर बात करें तो आप जब फॉर्म भरेंगे यानी कि ठीक है, तो आपके कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने होंगे वहाँ पे और फॉर्म भरते समय क्या क्या आपको दस्तावेज अपलोड करने होंगे, ये डिटेल्स के बारे में यहाँ पे सारी डिटेल्स को यहाँ पे बताया गया है कि क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत यहाँ पे पड़ने वाली है। अब बात करते हैं इसमें कुछ इसकी जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं उसके बारे में। तो इसकी जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है ना, यहाँ पे देखिए 11 मई 2024 है। इसकी एप्लीकेशन की स्टार्ट हुई थी 25 अप्रैल 2024 से हुई है। इसमें एप्लीकेशन फ़ीस की अगर बात करें तो देखिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए यहाँ पे देख पाएंगे जीरो चार्ज है। एससी, एसटी और फीमेल कैंडिडेट के लिए भी आप देख पाएंगे जीरो चार्ज है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर दोस्तों how to apply की, कैसे आपको अप्लाई करना है। तो इसके लिए अप्लाई करने का जो प्रोसेस है ना, मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे कैसे आपको अप्लाई करना होगा और बहुत ही ईजी तरीका से आपको बता दूंगा। तो सबसे पहले तो आपको गूगल पर आना है, ठीक है। इस तरह से गूगल पर आपको आ जाना है और गूगल पर आओगे, गूगल पर आने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा सर्च बार का ऑप्शन, तो आपको यहाँ पे जो है टाइप करना होगा ऑनलाइन जॉब तक। जैसा कि आप मैं देख सकते हैं, मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ ऑनलाइन जॉब तक। एंड जैसे ही मैंने यहाँ पे ऑनलाइन जॉब तक डाला, ऑनलाइन जॉब तक डालने के बाद आपको जो पहली वाली टैब दिखेगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यह वाली जो टैब है ना, ये देखने को मिल रही है। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। देन जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने सबसे पहली वाली टैब ओपन हो जाएगी। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे JSW steel plant recruitment 2024। आपको सिंपली क्या करना है, Apply Online करने के लिए इस पर आपको क्लिक कर देना है। देन जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जो मैंने आपको बताई थी बेसिक डिटेल्स, वो बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो एक बार ज़रूर से यहाँ पे चेकआउट कर लीजिएगा, बेसिक डिटेल्स के माध्यम से सारी जानकारी ले लेना, उसके बाद ही आवेदन करना, ठीक है। तब आपको सारी समझ में भी आ जाएगी पूरी डिटेल्स। अब देखिए यहाँ पे जो इसके जो इम्पोर्टेंट लिंक्स दे रखे हैं, जैसा कि Apply Online का लिंक है, notification का लिंक है। अब Apply Online के लिए जो गूगल का फॉर्म है उसे भरना है तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपके सामने इस तरह का जो फॉर्म है वो खुल के यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे एप्लीकेशन फॉर जूनियर इंजीनियर, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन सी ब्रांच एलिजिबल है वो भी आप देख पाएंगे।
इसके लिए यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स आपको फिलअप करनी होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी को देखने को मिलेगा। तो अगर आपने ईमेल आईडी ऑलरेडी भर रखी होगी यहाँ पे तो आपको देखने को मिल जाएगी, इस पर आप टिक कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेम, तो भाई आपका जो भी नेम है उस नेम को आपको यहाँ पे डालना होगा, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। उसके बाद आपको नीचे आएंगे तो आपको दिखेगा कॉलेज, तो आपका आपने जो भी कॉलेज से आपने जो है बी बी टेक कर रखा है, ठीक है, उस, उस कॉलेज का नाम आपको जो है यहाँ पे आपको देना होगा। अब कौन सी ब्रांच से कर रखा है, ये ब्रांच आपको देखने को मिलेंगी, मेटलर्जी है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, ई सी ई है, केमिकल है, ठीक है, क्रेमिक क्रेमिक्स है, और भी यहाँ पे काफ़ी सारी ब्रांच देखने को आपको मिलेंगी। और अगर आप डिप्लोमा पास आउट ईयर हैं तो आप डिप्लोमा वाले कौन सी ईयर में आपने पास कर रखा है उस पर आप टिक करेंगे, ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे रिसेंटली यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसके लिए दोस्तों यहाँ पे जेंडर का ऑप्शन दिखेगा, तो हाँ भाई यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है या फीमेल है, जो भी जेंडर हो उस जेंडर को आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको सिटी, भाई सिटी का ऑप्शन दिखेगा, तो सिटी जिस सिटी में भी आप बिलोंग करते हैं, नियर बाई सिटी हो, उस सिटी का नाम यहाँ पे दे दीजिएगा। अब यहाँ पे आपको स्टेट का ऑप्शन दिखेगा, जिस स्टेट में भी आप रहते हैं उसको यहाँ पे आपको डालना होगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा डीओबी का ऑप्शन, तो आपकी जो भी डीओबी यानी कि जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। एंड आपकी जो भी एज है, ठीक है, उस एज 2024 में यहाँ पे जो काउंट की जाएगी 10 अप्रैल 2024 तक यहाँ पे जो आपकी एज है वो काउंट की जाने वाली है। और इतने, इतनी तारीख तक आपकी कितनी एज होती है, ठीक है, उसको आपको यहाँ पे जो है डालना होगा। जैसे मान लीजिए 25 वर्ष हो रही है तो यहाँ पे 25 वर्ष डाल दीजिएगा। ईमेल आईडी की बात करें तो यहाँ पे आपको ईमेल आईडी का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी को डालना है। यहाँ पे फ़ोन नंबर का दिखेगा तो यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे दिखेगा आपको फादर नेम, तो भाई यहाँ पे आपको फादर नेम डालना होगा, ठीक है, यहाँ पे आप फिलअप कर दीजिएगा। और यहाँ पे देखिएगा आप देख, आपको देखने को मिलेगा आर यू मैरिड, तो अगर आप मैरिड हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपकी हाइट कितनी है उस हाइट को आपको मेंशन करना होगा, एक पचपन है या फिर आपकी जो है एक बहत्तर है, जो भी हो, ठीक है, उसको आपको डालना होगा। एंड आपको जो वेट कितना है उस वेट को आपको डालना, मान लीजिए आपकी वेट जो पचास के जी है तो पचास के जी डाल दीजिएगा, ठीक है। और आप देखेंगे यहाँ पे mention year of diploma admission, ठीक है, यहाँ पे आपको डिप्लोमा एडमिशन आपने कौन सी ईयर में लिया है उसको आपको यहाँ पे जो है सेलेक्ट करना होगा, इस कॉलम को आपको टिक करना होगा, एक कॉलम को, ठीक है। और यहाँ पे देखिए any relatives working in JSW, कोई अगर आपके रिलेटिव्स काम कर रहे हो, ठीक है, तो आप यस पे क्लिक करके उसका ब्यौरा दे सकते हैं, नहीं कर रहे हैं तो नो पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे देखेंगे तो सारी डिटेल्स को आपको देखने को मिल जाएगा। आपकी जो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए do you have colour ब्लाइंडनेस, तो अगर है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे और भी काफ़ी सारी डिटेल्स दे रखी हैं, इसको कॉलम को आराम से आप भर लीजिएगा। उसके बाद ही यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन दिखेगा, देखिए सबमिट का, ठीक है। फिर आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है, लेकिन उससे पहले आपको एक रिज्यूम को अपलोड करना होगा, ठीक है। रिज्यूम के साथ साथ यहाँ पे आपको Cover Letter भी अपलोड करना है। Cover Letter मिलेगा मेरे टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पर मैंने अपलोड कर रखा है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट का बटन देखेगा, सबमिट बटन पर आपको डायरेक्टली फाइनली जो है सबमिट आपको कर देना है, ठीक है। तो आपका जो फॉर्म है वो सबमिटेड सक्सेसफुली भर जाएगा। तो इस तरह से जो है आप अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो कमेंट में पूछ लेना, कमेंट में भी मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। और कमेंट में अपनी योग्यता को डालना बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि मुझे वहाँ पे पता चलता रहता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है।